मैं हुआ शिवांगी और वाचिंग शिवी स्टाइल्स बहुत टाइम होगा यह बात बोले हुए मेरे को इसलिए आज मैं वाइस ओवर वाली वीडियो बना रही हूँ और इतना टाइम नहीं था मेरे पास की मैं डारेक्टली इंट्रो शूट कर लूँ और यह मेकप लूप म वाले लेंसे हैं और आफ़ दाइम मैंने सिरोना का यहाँ पेखें पूरी तो मैंने वह यूज की है ति आप लोग देख लेना किस तरीके से है तो यह मैंने इंस्टा पर अल्रीडी अप्लोड की हूँ यह की फूल रिव्यू तो यूके चेक आउट माई इंस्टाग्राम जो लोगों के फीरेक्स रिलेटेर होते हैं जैसे कि मैं आपको फर्स प्रोडेक्ट दिखा रही हूँ मैंस्वर कप से मैंस्वर कप जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ यहां पर इस पर से मैंस्वर कप यहां पर इस पर से मैंस्वर कप कि अधर आप करोगी तो वो वजाइना में डिसाप्यर हो सकता है गाया हो सकता है तो यह गलक मित है मतलब यह एक मित ही है कहूंगी मैं क्योंकि ऐसा कुछ नहीं होता है इस को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो मैं इसको यह घुज़र हो जाते है इसको थांते हमें तो इसको तो आप यह तो तो आप इस तरीकी के uh आप आप चाहएं यह आपको दिख भी है यह इस तरीके इंक प्रोडेक्स काफी अच्छे है काफी अपॉरड़ेवल है और आप चेक आउटकर तक करते हो इंकी वाराइटी पो उसके अलावा पीरियड में एक मिल्च होता है कि अचाहर नहीं खाना जाए अचाहर में नहीं च छोगों का बहुत थन्ड़ खट्टा काने दोग मना करते हैं लेकिन छून नहीं चाहिए उससे जा होगा ये मिल को नहीं समझ माझा था और ये ज़त में भूम कर चुकी हूं ऐसना कुछ भी नहीं है लोगों का मानना है कि मंदिर और किचिन पर नहीं हुना चाहि हो चाहिए आपसे पहले ले निया ते मुमी लाभी यह रहा है the commitment Fenoti को अन्हेमें सब्सक्राइइ गग में किया जाता है अग्यादम आपने जा सकते हो तो just because उसके एक रीजन यह था कि वो थीन थीन तरी टेस ऑफ पीडियर वो भर स्थारादा पढ़ता से बहुत साथा था स्थाय आप लोगों को एक जगा दे दे कि आप आराम से आप आराम करो चृआ करने के रिए वो चीज़े होती है ऐखाय है और कि आप रेजिद करो क्योंकि बहुत साथारी होता ऐसान पटमाय होती है पिर टाएम में तो I don't think he will already mix को नहीं जाए था Bodyguard Mospito Replant Cream How it looks और ये मरे चोटा पैक एक अर्टी उसकर है नोइडा के ये है कुछ तरिकिया और उसकी मेरे तीन पैक लिए और मंगाए है वे बच्छों के दाथट प्रॉबलम है तो आप से उसकर हैं सिरोना पैं था यह लेट फैप्स भीपटर स्फिरुट्ट्टर के बीधा और स्ट जो आंठें अचिन था एंचिन नियाए वीडर एंठें पैर अश्क रे वर तरफ ऑन 5 शाओ प्र नियाच एंपर हो तो आप पर small try कर तो, if आप पमपटेब रहे तो small में तो you can purchase small या फिर next time की medium और large की भी आपको knowledge भाएगी So guys, what are you waiting for? ये प्रोडेक्ट काफी अच्छे है और में को पाफी पसंद आये हैं अगर आप लोग भी इंट्रॉटिटेट हो, so guys go and check out, link आपको description में दे रखी है वीडियो शूट हो गई थी, तो उसकी वज़े से इस तरीके से वीडियो आ रही है, बट आगे आपको नहीं दिखेगी तो toner के बाद मैंने यहाँ पर moisturizing की, moisturizing के बाद यहाँ पर lipids का मैंने यह moisturizer यूज किया है यह मेगा मार्ट की प्रोडेक्ट था यह वाला lipids का, तो वह यह वाला मैंने यूज किया है after that मैंने यहाँ पर NY-BEC का concealer यूज किया है, sorry concealer नहीं प्राइमर यूज किया है यहाँ पर भी open post है, हाला कि मेरे open post नहीं है, बहुत लोगों के होते हैं तो वो यह वाला यूज कर सकते है this is a silicon based primer, तो यह काफी mattifying कर देता है मेरे face को और उसके बाद मैंने NY-BEC का यह color character plus primer यूज किया है just because the color correcting बहुत अच्छे से करता है, yellow primer है यह, तो मेरे को काफी अच्छा लगता है mattify कर देता है skin को and you can see the clearly visible result उसके बाद मैंने यहाँ पर concealer यूज किया है, Swiss beauty का, this is one of my favorite concealer जिसे आप use कर सकते हो, और यह मेरे shade से काफी हद तक match करता है, तो you can see उसके बाद मैंने जल्दी-जल्दी में बस हाथ से ही set कर लिया था, बहुत अच्छे से blend भी हो जाता है तो जल्दी से मेरे को ready भी होना था, मैं आपर foundation की I think clip shoot करना भूल गई थी तो इसलिए बस, मैंने Maybelline का foundation यूज किया है, आपर 128 और brush ने मैं set कर ले रही हूँ यहां पर मैं use कर रही हूँ, loose powder, क्योंकि summer, गर्मी बहुत जादा होने वाली थी, दिन का function था, ceremony जो थी, वो दिन की थी तो उसके लिए base को set करना बहुत जादा जरूरी था, eyes पर, lips के around, क्योंकि crease कर जा रहा था make-up तो उसके लिए मेरे को set करना बहुत जादा जरूरी था, उसके बाद मैंने Swiss Beauty का यह brow palette लिया है I think, इससे best शायद कोई palette है, तो आप मेरे को बता सकते हो, क्योंकि यह मेरे को बहुत बहुत पसंद है इसमें आपको एक gel मिलता है, थी shades मिलते हैं, black and light grey something और एक brown shade में, अगर जैसे मेरी black हैं तो मैं black ही use करती हूँ, black and grey दौनों को mix करके और इसके बाद आप देख सकते हो, कितनी natural हो, काफी सही लग रही थी, eyebrows मेरी उसके बाद मैंने Sand Nudes My Glam का eyeshadow palette लिया है, अगर बिगनर होना तो यह वाला palette ले सकते हो हाला कि हलका सा या थोड़ा सा कहूंगी, costly है, लेकिन work बहुत अच्छे से करता है, pigmented है, nude shades है I guess you will get a four shade, दो shiny मिल जाते हैं, और दो matte मिलते हैं, उसके बाद मैंने या पर liner यूज कर लिया था and normally liner लगाया है, आप जैसे भी चाओ लगा सकते हो, bold liner या काजल आपको bold और जादा दिखानी है, उस तरीके से कर सकते हो, day का look था, इसलिए मैंने बहुत मिनिमल प्रोडेक्ट के साथ किया है, and plus बहुत nude makeup रखा है, because मैंको बहुत जादा bold makeup day के लिए नहीं पसंद है, उसके बाद मैंने शुगर का mascara लिया है, guys, यह बहुत बहुत अच्छा mascara है, बहुत अच्छे से बॉल्मनाइज कर देता है, बहुत अच्छे से कर देता है, and after that, मैंने NYB का blush लिया है, brush and blush, मैं दोरों मैं कन्फ्यूज हो जाती हूँ, blush लिया है, you can see, blush लगाने के बाद ही कितना glow आजार है, so blush और highlighter is the one of my favorite part of the video, या makeup कर दे टाइम यह दो चीज़े बहुत जादा पसंद ह मेरे को, उसके बाद मैंने Tintin का highlighter लिया है, मेरा Maybelline Stroke Master Stroke Noider रह गया था, इसलिए मैंने Tintin का highlighter अभी उसके बहुत अच्छा है, बहुत ही जाद अच्छा है, उसके बाद मैंने makeup fixer से अपना makeup fix कर लिया, और इसे normal तरीके से, natural तरीके से सूखने दिया, and अपना beauty blender से set कर ल में, क्योंकि बहुत जादा time हो रहा था, और lipstick के लिए मैंने अपने nude shade लिया है, NY wave सकती की यह lipstick है, और यह बहुत प्यारा compliment कर रही थी मेरे look को, लेकिन फिर ममी ने सज़ेश किया, जोड़ी सी dark लगा लूम है, तो इसलिए, और यह look बहुत प्यारा look लग रहा था मेरे को, और एक छोटी सी बिंदी इस look को complete कर रही है, बहुत compliment कर रही थी है, बिंदी इस look को, और earrings के लिए मैंने यह लिए थे, डेली से 30 रुपीज के है, बहुत सस्ते है है, शजर बजर जाओ, या सरोज नी जाओ, तो आपको बहुत अच्छे प्राइस पे चीज़े मिल जाती है and this is my final look, आप लोग बताओ, आप लोगों को यह look कैसा लगा है, अगर यह look आपको अच्छा लगा है, तो please like कर दो वीडियो को, एक comment करके बता दो, कि आपको यह look कैसा लग रहा है, lenses कैसे लग रहे हैं मेरे पे, क्योंकि फर्स वीडियो है, जो मैंने lenses की अपने चैनल पे ड